नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। इसकी सिर्फ एक चम्मच से खून की कमी, हड्डियों में कटकट की आवाज़, हड्डियों की कमजोरी, शरीर की कमजोरी और थकान दूर हो जाएगी। आपका शरीर बिल्कुल स्लिम और फिट बन जाएगा। नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे चमत्कारी नुस्खे को बनाकर दिखाऊंगा जो आपके शरीर में खून बनाने की मशीन लगा देगा, हड्डियों की कमजोरी का इलाज कर देगा, आंखों की रोशनी को बढ़ाने में भी ये नुस्खा बेहद अधिक कारगर है। ये आंखों की रोशनी को बढ़ाकर आपकी आंखों का जो नंबर है उसको भी चार जीरो कर देगा, यानी आपकी आंखों से चश्मे को हमेशा हमेशा के लिए हटा देगा और आपके शरीर के लिए भी एक वरदान है। और यदि आप जिम जाते हैं तब तो आपको इस नुस्खे का सेवन करना ही करना चाहिए, क्योंकि इस नुस्खे के सेवन से आपके शरीर की इम्यून पावर, रोगों से लड़ने की शक्ति आपके शरीर में आती है और जिससे आप बहुत सारी बीमारियों से बचे रहते हैं। तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं कि आपने ये नुस्खा बनाना कैसे है और इस नुस्खे का आपने प्रयोग कैसे करना है। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकॉन को भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। दोस्तों इस नुस्खे को बनाने के लिए जो सबसे पहली आपको सामग्री चाहिए वह चाहिए दोस्तों एक चम्मच Desi ghee. दोस्तों आपने क्या करना है, किसी बर्तन को आग पर रखकर इस एक चम्मच Desi ghee को आपने इसमें डाल देना है। और दोस्तों अब आपको लेने हैं मखाने। मखाने लेने हैं आपको 50 ग्राम और इस 50 ग्राम मखाने को आपने इस घी में रोस्ट कर लेना है। दोस्तों अब आपने इसमें चने के भी 100 ग्राम भुने हुए काले चनों को भी रोस्ट कर लेना है। Melon seeds आपने इसके अंदर लेनी है तीन चम्मच, उनको भी आपने हल्का हल्का सा रोस्ट कर लेना है। दोस्तों अब इन तीनों को आपने निकाल कर किसी बर्तन में डाल लेना है। दोस्तों अब इसमें आपने डालनी है काली मिर्च सात से आठ। दोस्तों इनको भी आप रोस्ट करना चाहें तो रोस्ट कर सकते हैं। सौंफ डालनी है, सौंफ के बीज एक चम्मच, इलायची डालनी है आपने सात से आठ और mishri आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं, लेकिन यदि आपको डायबिटीज़ की समस्या है तब आपने mishri का प्रयोग नहीं करना है। और दोस्तों आपने इन सभी सामग्री को लेकर इन सभी सामग्री को ग्राइंड करके इनका पाउडर बना लेना है। और दोस्तों ये हो गया आपका नुस्खा रेडी, आपके शरीर को बहुत सारी बीमारियों से बचाने के लिए, खून की कमी, आंखों की रोशनी को बढ़ाने के लिए, हड्डियों की कमजोरी का इलाज करने के लिए, मोटापे को घटाने के लिए। दोस्तों आपने क्या करना है, इसके एक चम्मच का सेवन हर रोज करना है और आपने सुबह खाली पेट इसका सेवन करना है। इसको लेने के बाद आप हल्का गुनगुना दूध का सेवन कीजिए, या आप इसको ऐसे भी चबाकर खा सकते हैं, इसका टेस्ट भी आपको गजब लगेगा, मस्त टेस्ट होगा। यदि आप ऐसा करेंगे तो आपका शरीर निरोगी बनना शुरू हो जाएगा, आपके शरीर की इम्यून पावर बढ़ जाएगी और बहुत सारी बीमारियों का आपके शरीर की इलाज हो जाएगा। क्योंकि ये नुस्खा एक कारगर नुस्खा है और इसमें वो वो सामग्री हैं जो आपके शरीर को निरोगी बनाने का काम करेंगी, आपके शरीर की बहुत सारी बीमारियों से लड़ने का काम करेंगी। दोस्तों यदि आपको किसी भी प्रकार का शरीर में दर्द रहता है हड्डियों की कमजोरी के कारण, तो वो भी आपका दूर हो जाएगा। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी इस नुस्खे को आज ही अपने घर पर बनाएं और इस नुस्खे का प्रयोग करें और अपने शरीर को बिल्कुल निरोगी बना दें। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।